नमस्कार, आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ रितिका। लगातार आप जानते ही हैं कि हम आपको कोविड नाइन्टीन की अपडेट जो है हर छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी खबर जो है ज़रूर पहुंचाने की कोशिश करते हैं और आप तक पहुंचाते हैं ताकि आप लोग अपडेट रहें। लगातार हम आपको खबर बता रहे थे कि अब केसेस में जो है काफ़ी ज़्यादा कमी आना शुरू हुई है। कोविड नाइन्टीन के केसेस जो हैं अब एक लाख से भी कम आना शुरू हो गए हैं। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सच है कि आज एक बार फिर से एक लाख से कम केसेस जो हैं वो पूरे इंडिया से आए हैं, लेकिन डेथ रेट जो है वो क्यों बढ़ता चला गया? आज जो सुबह आंकड़ा आया है उसमें मौतों का आंकड़ा क्यों बढ़ गया? छः हज़ार के पार जो है मृत्यु हो गई है। छः हज़ार एक सौ चौतालीस मौतें जो हैं पिछले 24 घंटे में हुई हैं। जब कोविड नाइन्टीन के केसेस पीक पर थे तब टोटल डेथ जो थी वो चार हज़ार तक जाती थी। तब भी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान थे कि आखिरकार चार हज़ार तक मौतों का आंकड़ा क्यों जा रहा है। उस समय कहीं ना कहीं समझ भी आता था, कई लोगों को वेंटिलेटर्स नहीं मिल रहे, कई लोगों को ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं हो रहा और कई लोग जो है काफ़ी सीवियर कोविड नाइन्टीन के सिम्टम्स जो है उनमें देखे जाते थे। तब कोविड नाइन्टीन की सेकेंड स्ट्रेन जो थी वो बिल्कुल ही पीक पर थी। तब कहीं ना कहीं समझ भी आता था कि चार हज़ार तक मौतों का आंकड़ा जा रहा है। लेकिन अब जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केसेस आना एकदम कम हो चुके हैं और कोविड नाइन्टीन के से जो लोगों की रिकवरी है वो भी दो गुना है, तो ये कोविड नाइन्टीन से इतनी मृत्यु जो है वो क्यों हो रही है? क्या ये सिर्फ कोविड नाइन्टीन की वजह से हो रही है या कोविड नाइन्टीन का नाम देकर बाकी मरीजों को चेक नहीं किया जा रहा है? अगर कोविड नाइन्टीन की महामारी आई है तो क्या उसके बाद जो हार्ट पेशेंट्स हैं वो बीमारी ख़त्म हो चुकी है? जिनको डायबिटीज़ है, जिनके डायलिसिस चल रहे हैं, जिनको और कोई अंदरूनी बीमारी है, क्या वो बीमारी जो है वो ख़त्म हो चुकी है और वो सारा आंकड़ा जोड़कर जो है वो कोविड नाइन्टीन में आना शुरू हो चुका है? कि क्या ये जो छः हज़ार लोग मरे हैं, छः हज़ार से पार लोगों की डेथ हुई है, क्या ये सिर्फ कोविड नाइन्टीन की वजह से ही हुई है या कोई और बीमारी का कारण जो है वो कोविड नाइन्टीन बता दी, यानी कि अपनी लापरवाही को कोविड नाइन्टीन बता दिया कि इस व्यक्ति को कोविड था, इस व्यक्ति को कोरोना महामारी थी, तो उस वजह से इस व्यक्ति की मृत्यु जो है वो हो चुकी है। ये बात बहुत जेन्युइन सी है कि जब से कोविड नाइन्टीन की शुरुआत हुई है कोई अलग से बात कहीं हम ये नहीं सुन रहे इस व्यक्ति को जो है वो डायबिटीज़ थी, इसका डायलिसिस चल रहा था, इसको हार्ट अटैक आया, ऐसी बातें बहुत कम सुनने को मिल रही हैं। जबकि हॉस्पिटल से किसी भी व्यक्ति की डेड बॉडी बाहर आती है तो यही कहा जाता है इस व्यक्ति को कोरोना है, चाहे वो पॉजिटिव हो या ना हो।
फ़िलहाल अगर मैं बात कर रही हूँ तो मैं आज यही कर रही हूँ कि कोविड नाइन्टीन के केसेस में आपको बताऊँ कि पिछले 24 घंटे में, यानी कि आज सुबह के डेटा के अनुसार जो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री द्वारा भेजा जाता है, कितने पॉजिटिव केसेस आए हैं। तो पॉजिटिव केसेस जो हैं वो एक लाख से कम है, यानी कि ninety four thousand and fifty two total positive cases जो हैं पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड किए गए हैं। और जितने लोगों का डिस्चार्ज हुआ है वो one lakh fifty one thousand three hundred and sixty seven है, यानी कि ज़्यादा ही है जितने पॉजिटिव केसेस आए हैं पॉजिटिव पॉजिटिविटी रेट से रिकवरी जो है वो ज़्यादा है और डेथ जो है six thousand one hundred and forty eight total death death जो है वो रिकवर की गई है। सबसे हाईएस्ट ये डेटा में मेंशन भी किया गया है हाईएस्ट इन वन डे यानी कि सबसे हाईएस्ट डेथ जो है वो पिछले चौबीस घंटे। और अगर मैं बात करूँ अब तक जो टोटल केसेस हो चुके हैं, कुछ ही दिनों में लग रहा है कि ये केसेस जो है वो तीन करोड़ टच कर जाएँगे, क्योंकि two crore ninety one lakh eighty three thousand one hundred twenty one total cases जो हैं वो अब तक हो चुके हैं। और जितने डिस्चार्जेस हुए हैं वो two crore seventy six thousand fifty five hundred and four hundred ninety three total लोग जो है डिस्चार्ज हो चुके हैं। डेथ टोल जो है आज का इंक्लूड करके three lakh fifty nine thousand six hundred and seventy six बढ़ चुका है। अगर वैक्सीनेशन प्रोसेस बढ़ चुका है और वैक्सीनेशन से जो है काफ़ी हद तक लोगों को रिकवरी में मदद मिल रही है, तो ये लापरवाही है एडमिनिस्ट्रेशन की या ये वाकई में कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है मृत्यु हो रही है और मृत्यु का मृत्यु का आंकड़ा जो है वो बढ़ रहा है। ये बात हम लोगों की समझ से बाहर है और हर व्यक्ति जब ये चीज़ सुनता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से इतने लोगों की मृत्यु हो चुकी है तो बहुत से लोग स्ट्रेस में भी आ जाते हैं। तो क्या यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन का फेलियर है या कोई और बात है? क्या यहाँ पर बाकी बीमारियाँ जो है वो ख़त्म हो चुकी है और सिर्फ कोविड नाइन्टीन ही रह चुका है? बहुत सारे प्रश्न हैं, लेकिन सब इस प्रश्न का जवाब देने कोई आगे नहीं आता है और जब पूछा जाए तो ये कहा जाता है हमारी तरफ से पूरी फैसिलिटी है, बाकी हम कुछ नहीं कह सकते। हमेशा यही बात का जवाब जो है वो मिलता है। तो आज के कोविड नाइन्टीन की जितनी डेथ रेट थी वो देखकर हर इंसान जो है वो चौंक चुका है, यानी कि असमंजस में आ चुका है कि क्यों जो है डेथ रेट सडनली इतना बढ़ गया है, क्या लापरवाही हो रही है, क्या प्रशासन का फेलियर है, किस वजह से जो है वो डेथ रेट बढ़ता जा रहा है। अगर कोविड नाइन्टीन के केसेस कम है और पॉजिटिविटी रेट जो है वो कम है, रिकवरी ज़्यादा हो रही है, तो आज छः हज़ार के पार पहली बार डेथ रेट क्यों पहुंच गया? किस चीज़ का फेलियर है, क्या प्रश्न है? हमेशा हर कोई प्रश्न करता है, हम जनता की आवाज़ आगे रखते हैं और जब इनसे पूछा जाता है तो जवाब कुछ नहीं, या तो ब्लैंक या तो ये ये हमारे हाथ में नहीं है, हमारी तरफ से सारी फैसिलिटी जो है प्रोवाइड की जा रही है। अगर सारी फैसिलिटी है तो क्यों लोग जो हैं मरते जा रहे हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है। बाकी ऐसी तमाम अपडेट्स के जुड़ रहे बाहू एक्सप्रेस के साथ।